हेलो फ्रेंज मेरा नाम है रिचा और आज आपके लेकर रहे हैं बत्वे के बॉंडे तो आए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है हमने यहाँ पर आधा के लोग बत्वा लिया है इसे हमने अच्छे दो कर काट लिया है इसमें हम डाल रहे हैं एक कप सूजी सूजी मोटी बारिक आप कोई भी ले सकते हैं एक कप बेशन इसमें हम डालेंगे एक चुटाई चम्मच अजवाइन एक बड़ा चम्मच नमक और हम इसमें डालेंगे एक छुटाई चमच गरम मसाला, हल्दी पाउडर एक छुटाई चमच, जीरा पाउडर, एक छुटाई चमच और इन सबको वच्चे से मिला लेंगे हमने यहाँ पर एक छुटाई चमच लाल मिश डाली है और इनको मिला देंगे मिलाने के बाद दस मिनट ले छोड़ देंगे ताकि जो बत हुआ है वो अच्छे से अपना पानी छोड़ दे और हम इसे इसके पानी में ही अच्छे से सान लें तो दिखते हैं दस मिनट बाद कितना पानी ये छोड़ता है तो दस मिनट हो चुके हैं और इसने अच्छे से अपना पानी छोड़ दिया है अब हम इसे अच्छे से मिला रहे हैं तो इसका डोजज़त तयार हो रहा है हमने अब थोड़ा सा पानी डाला है करीबन दो बड़े चमज इससे जादा पानी की जरुवत नहीं है इसमें इसके राउंड राउंड से बाउल नहीं बनेंगे तो यह हम इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि उपार से नीचे तक पूरा यह मिक्स हो जाएं और मिक्स करने के बाद हम इसकी छुटी-छुटी सी बॉल तयार कर हैं तो देखिए आप उसे दिखा रहे हैं कि मैं कुछ इस तरह की राउंड राउंड सी बॉल तयार करनी है और फिर उसे तलेंगे हमने यहाँ पर तील पहले ही गरम होने के लिए रख दिया था तेल हमारा अच्छा गरम भी हो गया है अब एक करके हम सारी बॉल इसमें डाल देंगे और दोनों तरब से गोल्डन ब्राऊन हो Tube से फ्राय करेंगे इसे अच्छा गोल्डन ब्राऊन करेंगा ने तो यह अंदर तक कुप नहीं होगा लेम को मीडियम पे रखेंगा ताकी पूरा कं पूरा अंदर तक यह पक सके हलका सा भी कच्छा रहेगा तो खाने में टिस्टी नहीं लगेगा सर्दियों के मौसम में इस तरके के स्नैक सा बना के खा सकते हैं ताकि आपको सर्दियों में जो आने वाली सब्जियां हैं उनका benefit भी मिल सके और taste भी तो हमने इसे अच्छे से golden brown करने के लिए पलट दिया है तुरंत ना पलटे थोड़ा रुके पलटे ताकि नीची के सत्य अच्छे से कोख हो जाए पलटने में ये पटे नहीं तो देखिए हलका हलका से golden brown होने लगे हैं और इसे की से पलट पलट के हम अच्छे से golden brown कल लेंगे और पिर इनमे दही चट्नी के संग सब्साइब सर्फ करेंगे खाने के लिए तो देखिए अच्छा कलर आने के बाद अब इसे निकाल लेते हैं कल्ची को साइड में निकाल के सारा तेल इसका निकाल देंगे और फिर इने सर्फ करेंगे आप इने टिश्यू पेपर पे निकाल सकते हैं तो यह देखें बन के तयार है हमारे बतवा के बॉंडे अगर आपको मेरे इसी पसंद आई हो प्लीज में चैनल को लाइक शेयर के दबना ना भूलेगा ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके थैंक यू पर वचिंग माय रेसिपी आई होप यू इंजॉए